प्यारे साथियों, ये वीडियो मैंने स्पेशल आज उन साथियों के लिए बनाया है जिनका आज बेरोजगारी भत्ते का जो वेरीफाई फॉर्म था, जिसको आज अप्रूव कर दिया गया है ना। तो आपका फॉर्म जैसे ही अप्रूव हुआ है तो हमारे काफ़ी साथियों के मन में ये सवाल गूंज रहा होगा कि हमें अप्रूव होने के बाद अब क्या करना है, हमें internship कब मिलेगी, हमारा जो बेरोजगारी भत्ते का बिल है वो कब पास होगा और बिल है वो कितने रुपए का पास होगा और पेमेंट है वो अकाउंट में कब तक आएगा, ठीक है ना। इन सभी सवालों के साथियों इस छोटे से वीडियो में आपको यहाँ जवाब दे देता हूँ, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, निश्चित रूप से आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी, ठीक है ना। तो नए साथियों से छोटा सा निवेदन है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे पूरे rajasthan में सभी जिलों के अलग-अलग berojgari bhatta के ग्रुप हैं, तो मैंने कुछ के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, वहां से भी आपको घर बैठे जानकारी मिलती रहेंगी, ठीक है। देखो साथियों, सबसे पहले जो आज फॉर्म approved हुए हैं तो आपका जो स्टेटस है उसमें इस प्रकार का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। देखो इसमें लिखा गया है कि प्रिय अभ्यर्थी, आपका मुख्यमंत्री युवा संबल योजना 2021 है ना और 2022 या 2023 में berojgari bhatta approved कर दिया गया है, ठीक है ना। 2021 से टेंशन मत लेना। इसे जारी रखने हेतु राज्य विभागों में 4 घंटे की internship है ना और या आरएसएलडीसी से प्रशिक्षण की अनिवार्यता है। अतः 15 दिवस में ईईएमएस पोर्टल पर अपनी एसएसओ आईडी से प्रोफेशनल कोर्स का प्रमाण पत्र अपलोड करें। इस दोस्तों पहले इस मैसेज को मैं आपको पूरा पढ़ के बताता हूं। internship हेतु सहमति दे। यदि आप प्रोफेशनल की योग्यता नहीं रखते हैं तो न्यूनतम 3 माह के कौशल प्रशिक्षण की सहमति दे, अन्यथा berojgari bhatta स्वतः बंद हो जाएगा। इस संबंध में अधिक जानकारी के लिए जिला रोजगार कार्यालय संपर्क कर सकते हैं। देखो दोस्तों, यदि आपको ज़्यादा ही जानकारी चाहिए तो वही आप ऐसा कर सकते हैं कि आप अपने जिला रोजगार कार्यालय जा सकते हैं यदि आपके आसपास है तो। यदि आपके दूर पड़ता है तो कोई टेंशन ना करें। देखो दोस्तों, इसने लिखा है कि भाई आपका जो फॉर्म approved हुआ है तो उसके बाद आपकी एस एस ओ I D को ओपन करोगे तो उसमें ऑप्शन आएगा। यदि मान लो आपने कोई भी 3 माह का कोर्स है, जैसे आर, आर सी आई टी है, आई I T है, नर्सिंग है, बी एड है, बी एस टी सी, यदि आपने कर रखी है तो उस कोर्स में अपना जो भी डिप्लोमा है उसको अपलोड कर दें। यदि मान लो आपने कोई भी प्रोफेशनल कोर्स नहीं कर रखा है, ठीक है ना, तो आप ऐसा करें R S L D C course की सहमति दे दें कि हम 3 माह का कोर्स करना चाहते हैं दोस्तों, ना। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका जिला रोजगार कार्यालय आपको 3 माह की ट्रेनिंग करवाएगा, ठीक है ना। और 3 माह की जैसे ही आपकी वही ट्रेनिंग हो जाएगी तो उसके बाद आपको जो internship डिपार्टमेंट है वो आपको दे दिया जाएगा।
है ना। और internship डिपार्टमेंट मिलने से पहले यानी आप जैसे ही कोर्स करने जाओगे तो आपको भत्ता भी मिलता रहेगा और R S L D C course भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। और जैसे ही आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है तीन माह वाला R S L D C का, तो उसके बाद आपको जो राजकीय विभाग है ना, जैसे पटवारी कार्यालय हो जाएगा, आपकी स्कूलें हो जाएंगी, है ना, या अस्पताल हो जाएंगी, इन सभी में आपको चार घंटे internship करनी पड़ेगी और फिर आपको जो berojgari bhatta है वो मिलेगा, ठीक है। अच्छा, यदि मान लो साथी यदि आप ऐसा नहीं करते हैं और चुपचाप बैठे रहते हैं तो दोस्तों ध्यान रखना berojgari bhatta बंद हो जाएगा और आप जो लंबे समय के बाद जो आपका फॉर्म approved हुआ है उसे यहाँ पर क्या है स्टॉप कर दिया जाएगा ना। तो मैं ये मानता हूँ पंद्रह दिन के बजाय आप जल्दी से जल्दी चार या पाँच दिन में इसकी सहमति दे दें, ठीक है ना। आप जैसे S S O I D को ओपन करोगे है ना, तो इसकी पूरी जानकारी का वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, कैसे आप सहमति देते हैं, ठीक है, उसको आप देख लेना। और मान लो फिर भी आपको कुछ ज़्यादा ही भाई साहब टेंशन हो रही है तो आप अपने जिला रोजगार कार्यालय जाएं कि सर मेरा फॉर्म approved हो गया है तो मुझे आगे क्या करना है, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद साथियों आपका बिल कब पास होगा? दोस्तों आपका बिल है वो फरवरी माह में पास कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका दस क्या है, दस जनवरी को आपका जो फॉर्म approved हुआ है तो आपका बीस दिन का बिल है वो पास कर दिया जाएगा फरवरी में, ठीक है ना। वो फरवरी में ही आपका पेमेंट क्रेडिट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मैं तो ये मानता हूँ कि साथियों चार हज़ार पैंतालीस सौ रुपये लेना चाहते हैं तो जो मैंने आपको बात बातें बताई हैं इनका आपको पालन हर हालत में करना ही होगा, नहीं तो साथियों आपके स्टेटस पे फिर स्टॉप का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो अपनी सहमति ज़रूर दें और जिन साथियों ने प्रोफेशनल कोर्स कर रखा है तो आपको भी सहमति देनी है और जिसने नहीं कर रखा है उसको भी सहमति देनी है, ठीक है ना। तो जैसे S S O I D को ओपन करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा, प्रोफेशनल कोर्स कर रखा है, जैसे मान लो आपने बी एस टी सी कर रखी है, आर एस सी I T कर रखी है, तो उसमें आर सी I T वाला ऑप्शन को टिक कर देना, ठीक है ना। और मान लो आपने कोई भी कोर्स नहीं कर रखा है तो आप कर देना कि मैं R S L D C तीन माह का कोर्स करना चाहता हूँ, ठीक है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपना जो भी साथियों आपको मान लो ऐसा कन्फ्यूजन हो रहा हो तो कमेंट्स करिए, आपकी हेल्प होगी।